नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका FriendsPreparation YouTube चैनल पर। इस चैनल पर मैं लेके आता हूं रोजाना करंट अफेयर General Studies की ये वीडियो, जिसे आप यूटिलाइज कर सकते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की PREPARATION के लिए। वीडियो को एंड तक देखिए और Question को अटेम्प्ट करिए और बाद में आप कमेंट करके जरूर बताइए कि आपका स्कोर कितना रहता है। अगर आप UPSC Prelims या किसी भी स्टेट की पीसीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल हो सकती है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में से शेयर जरूर करें। With reference to PRAGATI meeting consider following statement. इस Question में आपसे PRAGATI meeting के बारे में पूछा जा रहा है जो कि अभी रिसेंटली कंडक्ट की गई है, और इसके रिगार्डिंग में आपके पास ये फर्स्ट स्टेटमेंट है और नीचे ये सेकंड स्टेटमेंट है। ये दो स्टेटमेंट है आपके सामने, आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। उसी के अकॉर्डिंग आपके पास ये चार ऑप्शन है। फर्स्ट स्टेटमेंट में बोला जा रहा है it has been designated by NITI Aayog for the timely implementation of of central government scheme. Central government के द्वारा जितनी भी स्कीम लॉन्च की जाती है उसको टाइमली इंप्लीमेंटेशन के लिए ये मीटिंग कंडक्ट की गई है, ठीक है। और ये किसके द्वारा स्टार्ट की गई है? नीति आयोग के द्वारा स्टार्ट की गई है, ऐसा आपसे फर्स्ट स्टेटमेंट में बोला जा रहा है। अगर हम बात करें सेकंड स्टेटमेंट की, तो इसमें बोला जा रहा है it is a three tier system in which chief minister of a concern state participate. यानी इस मीटिंग के अंदर जो भी कंसर्न स्टेट होता है, जिस स्टेट से रिलेटेड है ये, वो स्टेट का जो चीफ मिनिस्टर है वो पार्टिसिपेट करता है। तो ये दो स्टेटमेंट आपके सामने है। अब आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग बोला जा रहा है कि फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी में बोला जा रहा है सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है बोथ फर्स्ट एंड सेकंड, यानी कि दोनों ही स्टेटमेंट आपको करेक्ट बताए जा रहे हैं। अगर हम बात करें ऑप्शन डी की, इसमें आपसे बोला जा रहा है neither one not two, it means ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट स्टेटमेंट क्या है PRAGATI meeting के बारे में? चलिए Question को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो इस Question की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो दोनों ही स्टेटमेंट आपको गलत दे रखे हैं। गलत क्यों, आप वो समझ लेते हैं। अभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर के द्वारा चेयर की गई थर्टी थर्ड PRAGATI meeting, और इस मीटिंग का जो मेन मकसद होता है कि गवर्नमेंट के द्वारा जो भी प्रोग्राम होते हैं उसे टाइमली इंप्लीमेंटेशन किया जाए, इस टारगेट के साथ इसे स्टार्ट किया गया था। लेकिन स्टेटमेंट में आपसे बोला गया इसे नीति आयोग के द्वारा स्टार्ट किया गया, यानी ये बोल सकते हो आप कि नीति आयोग का ये इनिशिएटिव है। ये नीति आयोग का इनिशिएटिव नहीं है, बल्कि ये प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, जिसे शॉर्ट में हम पीएमओ बोलते हैं, पीएमओ के द्वारा इसे स्टार्ट किया गया, उनकी तरफ से ये इनिशिएटिव है। इसे जो स्टार्ट किया गया था 2015 में इसे लॉन्च किया गया था और तब से ये हर महीने स्टार्ट किया जाता है। जिस दिन मीटिंग होती है उसे PRAGATI डे भी बोला जाता है। तो आप ये कह सकते हो फर्स्ट स्टेटमेंट जो आपको दे रखा है वो गलत है।
अब आते हैं सेकंड स्टेटमेंट में। सेकंड स्टेटमेंट में बोला गया कि कंसर्न स्टेट जो भी है उस स्टेट का चीफ मिनिस्टर भी इसमें पार्टिसिपेट करता है। चीफ मिनिस्टर पार्टिसिपेट नहीं करता, बल्कि चीफ मिनिस्टर की जगह यहां पर जो पार्टिसिपेट करता है चीफ सेक्रेटरीट जो भी होता है वो पार्टिसिपेट करता है उस पर्टिकुलर स्टेट का। ध्यान रखना है आपको, सीएम यानी कि चीफ मिनिस्टर पार्टिसिपेट नहीं करता है इसके अंदर, बल्कि उस स्टेट का जिस भी स्टेट में से रिलेटेड है उस स्टेट का चीफ चीफ सेक्रेटरी जो होता है वो पार्टिसिपेट इसके अंदर करता है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी हो गया। दोनों ही स्टेटमेंट आपको गलत दे रखे हैं। नेक्स्ट स्टेटमेंट में Question में पूछा जा रहा है आपसे, consider the following statement regarding North Indian Ocean region. North Indian Ocean region के बारे में पूछा जा रहा है, यानी कि हमारी कंट्री के आसपास जो ज्योग्राफिकल लोकेशन बनती है हमारी कंट्री के आसपास, उसके रिगार्डिंग में Question पूछा जा रहा है। और आपके पास यहाँ पे दो स्टेटमेंट दे दिए गए हैं। According to first statement, the cyclone Gati, Nisarga, Amphan, Nivar all are the occurred in the North India Ocean region. यानी कि नॉर्थ इंडिया ओशन रीजन जो है, इंडिया का जो ओशन रीजन है, यानी कि जो बे ऑफ बंगाल के आसपास का और जो अरेबियन सी का आसपास का और इंडियन ओशन का आसपास का जो एरिया है, इस रीजन में कुछ साइक्लोन आते हैं, उसके रिगार्डिंग में आपसे बोला जा रहा है कि ये अकर होते हैं। ये चार साइक्लोन के नाम आपको दे दिए गए, फर्स्ट ये, सेकंड ये, थर्ड ये और फोर्थ ये। ठीक है, नेक्स्ट सेकंड में स्टेटमेंट में बोला जा रहा है India, Bangladesh, China, UAE, Yemen comes under the North Indian Ocean region. यानी कि नॉर्थ इंडियन ओशन रीजन की अगर हम बात करें उसके अंदर ये ये कंट्री आते हैं आपसे बताया जा रहा है, यानी कि कंट्री के नाम आपको दे दिए गए। पहले आपको दे दिए गए साइक्लोन के नाम और नेक्स्ट आपको दे दिए कंट्री के नाम। अब आपको आइडेंटिफाई करना है कि इसके रिगार्डिंग में नॉर्थ इंडियन ओशन रीजन के रिगार्डिंग में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, ऑप्शन ए में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी में बोला जा रहा है सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है दोनों ही स्टेटमेंट फर्स्ट और सेकंड दोनों ही करेक्ट है, और ऑप्शन डी में बोला जा रहा है neither one not two, it means दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, Question को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो जैसा कि आप इंडिया का मैप देख पा रहे हैं, इंडिया और नेबरिंग कंट्री का जो ये अगर मैप देखेंगे, ये ज्योग्राफिकल मैप है आपके सामने, तो ये जो एरिया है इस पर्टिकुलर एरिया यानी अरेबियन सी और इधर बे ऑफ बंगाल, इस पूरे रीजन की मैं बात कर रहा था। तो इसके अंदर कंट्री की अगर बात करें तो चाइना तो काफी दूर है, यहाँ पे चाइना ऊपर है, यानी कि इस एरिया में चाइना नहीं आता, बाकी सारी कंट्री जो आपको दे रखी है वो सारी कंट्री करेक्ट है। यानी कि आप ये बोल सकते हो कि इंडिया हमारी कंट्री, फिर पाकिस्तान इधर गया, अफगानिस्तान, ये ईरान वाला एरिया, ठीक है, और उसके बाद यूएई इधर छोटा सा कंट्री है, यूएई इधर आ गया, फिर सऊदी अरेबिया इधर बड़ी सी कंट्री है, उसके बाद ओमान, यमन, ये सारी कंट्री इधर आ गई, तो ये कंट्री। और इधर अगर नीचे जाए तो इधर आपके पास ये म्यांमार हो जाएगा, फिर नीचे जाएंगे थाईलैंड वगैरह आ जाते हैं, तो ये सारी कंट्री इधर कवर करती है। तो जो कंट्री के नाम आपको दे रखे हैं, बाकी सारी कंट्री तो ठीक है, आ, लेकिन एक कंट्री इसमें गलत है, चाइना। चाइना इस रीजन में नहीं आता बल्कि ये ऊपर है, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो सेकंड स्टेटमेंट हमारा गलत हो गया, ठीक है। आ, बाकी जो फर्स्ट स्टेटमेंट आपको दे रखा है कि साइक्लोन के नाम आपको दे रखे थे, ये सारे साइक्लोन इसी रीजन से रिलेटेड है। चाहे साइक्लोन गति की बात कर लीजिए, साइक्लोन अम्फान की बात कर लीजिए, साइक्लोन निस्आरा की बात कर लीजिए, सारे ही साइक्लोन हमारी इस रीजन के अंदर ही आते हैं। अभी साइक्लोन निवार जो है हमारे इस एरिया में आया हुआ है, और अभी आप लोगों को मालूम है कि ये तमिलनाडु वाला जो एरिया है इस रीजन में, मतलब ये जो पर्टिकुलर एरिया है इस रीजन, तमिलनाडु पुदुचेरी, इस रीजन में जो साइक्लोन निवार है ये दोबारा आया हुआ है 2018 के बाद, ठीक है। इस वजह से ये Question आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। और इस रीजन में बात करें टोटल 13 मेंबर कंट्री आप बोल सकते हैं, जो छोटी छोटी कंट्री इस रीजन में आती है। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन ए हो जाता है, ठीक है। साइक्लोन के नाम करेक्ट है, कंट्री में एक कंट्री गलत दे रखी थी, वो दे रखी थी चाइना। नेक्स्ट Question है आपके लिए, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. इस Question में आपसे Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana के बारे में पूछा जा रहा है और फर्स्ट स्टेटमेंट में बोला जा रहा है ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, और सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला जा रहा है कि PMKSY यानी Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana की अगर बात करें, aims to supplement agriculture by providing capital subsidy to the in the in the form of the grant in aid. यानी फर्स्ट स्टेटमेंट बोला गया कि ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम है, यानी कि सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ये फर्स्ट स्टेटमेंट में बोला जा रहा है। सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला गया कि इस स्कीम के का जो मेन एम है, एम के बारे में आपको बताया जा रहा है, इसका मेन एम क्या है कि सप्लीमेंट्री प्रोवाइड करना, एक तरह सप्लीमेंट करना है एग्रीकल्चर सेक्टर को, और किस तरह से सब्सिडी प्रोवाइड करके, और सब्सिडी किस फॉर्म में आएगी, कैपिटल सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है ग्रांट इन एड के टर्म्स के रूप में। ये आपसे सेकंड स्टेटमेंट में बोला जा रहा है। अगर हम थर्ड स्टेटमेंट की बात करें, इसमें आपसे बोला जा रहा है द PMKSY यानी Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana scheme is launch by the ministry of agriculture and farmer welfare. ये एक मिनिस्ट्री है जिसने इसे लॉन्च किया है। तो तीन स्टेटमेंट आपको दे दिए गए हैं Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana के बारे में, शॉर्ट में हम जिसे PMKSY बोल रहे हैं, ठीक है। तो अब आपको बताना है कि करेक्ट स्टेटमेंट क्या है। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग फर्स्ट स्टेटमेंट और सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी के according second and third statement correct है, और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है ओनली सेकंड स्टेटमेंट ही करेक्ट है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है तीनों ही स्टेटमेंट फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, Question को अटेम्प्ट कर लीजिए।
अगर आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर है कि स्पॉन्सर्ड स्कीम क्या होती है और सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम क्या होती है, दोनों में डिफरेंस है। स्पॉन्सर्ड स्कीम में ये होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें फंड प्रोवाइड करती है, पर एग्जीक्यूशन या फिर इंप्लीमेंटेशन का काम सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं करती, बल्कि ये काम जो करती है वो स्टेट गवर्नमेंट करती है। अच्छा, सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम का मतलब ये होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें फंड भी लगाएगी और इसे इंप्लीमेंट भी करेगी। ये बेसिक डिफरेंस है जो आपको पता होना चाहिए था। तो जैसे इस Question में बोला गया कि Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana की अगर बात करें तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट की स्पॉन्सर्ड स्कीम नहीं है, बल्कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की सेंटर सेक्टर स्कीम है। सेक्टर स्कीम का मतलब ये हो गया, सेंटर सेक्टर स्कीम का मतलब ये हुआ कि फंड भी सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी इसके अंदर, प्लस इंप्लीमेंटेशन का काम भी सेंट्रल गवर्नमेंट ही करेगी। तो आप समझ गए होंगे कि थर्ड स्टेटमेंट जो आपको दे रखा था इसके अंदर, ये जो मतलब ये जो स्टेटमेंट आपको दे रखा था फर्स्ट स्टेटमेंट कि ये Pradhan Mantri Kisan Sampada Yojana फर्स्ट स्टेटमेंट में था, ये आपको गलत दे रखा है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं सेकंड स्टेटमेंट की। तो सेकंड स्टेटमेंट में आपसे ये बोला गया कि इस स्कीम के तहत जो किसान है या फार्मर है उनको एक तरह से कैपिटल एड या कैपिटल सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है। हाँ, ये बात बिल्कुल करेक्ट है कि 35 टू 75% तक इस प्रोजेक्ट में अंदर गवर्नमेंट के द्वारा सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है फंड के रूप में। और ये जो होते हैं एक तरह से कैपिटल, यानी कि आप ये कह सकते हो कि उनको एक तरह से मोटिवेट करने के लिए या उसे फार्म फार्मिंग जो काम होता है एग्रीकल्चर सेक्टर को इंप्रूव करने के लिए ये फंड प्रोवाइड करने का काम किया जाता है। तो सेकंड स्टेटमेंट तो हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अगर हम थर्ड स्टेटमेंट की बात करें जिसमें आपको इसे इंप्लीमेंट करने वाली मिनिस्ट्री के बारे में आपको बताया गया था, तो आपसे बोला गया था इसे इंप्लीमेंट करने वाली मिनिस्ट्री जो है वो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री है। नहीं, एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री नहीं है, बल्कि ये फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री मिनिस्ट्री इसे इंप्लीमेंट करने वाली एजेंसी या फिर मिनिस्ट्री आप कह सकते हो। तो आप ये कह सकते हो कि थर्ड स्टेटमेंट आपको गलत दे दिया गया, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट आपका करेक्ट है और फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। फर्स्ट में गलती ये थी कि ये सेंटर सेक्टर स्कीम है, ठीक है, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट फंड भी प्रोवाइड करेगी, इंप्लीमेंटेशन भी करेगी। और सेकंड स्टेटमेंट में बोला गया कि फंड प्रोवाइड की, की जाती है, इसके अंदर एड प्रोवाइड किया जाता है। हाँ, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। थर्ड स्टेटमेंट में मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री आपको गलत दे रखी थी, इस वजह से आप कह सकते हो कि थर्ड स्टेटमेंट आपका गलत हो जाता है। करेक्ट आंसर हमारा फिर सी हो जाएगा, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट होने की वजह से। With reference to La Nina consider the following statement. ये ला नीना जो टर्म है, इस टर्म के बारे में आपसे पूछा जा रहा है ये है क्या चीज, और इसके रिगार्डिंग में ये फर्स्ट स्टेटमेंट है, उसके बाद ये सेकंड स्टेटमेंट है। तो ये एक तरह का साइक्लोन कह लीजिए, कह लो आप, या फिर मतलब एक तरह से जैसे हम अपने रीजन में तो उसे साइक्लोन वगैरह बोल सकते हैं, बाकी डिफरेंट डिफरेंट एरिया के हिसाब से इसे अलग अलग नाम से भी इसे पुकारा जाता है, ठीक है। मैं इंडियन इंडियन ओशन के आसपास एरिया में से हम लोग साइक्लोन वगैरह बोलते हैं, बाकी जगह इसे विली विली भी बोला जाता है, कहीं कहीं इसे हुरिकेन भी बोला जाता है। तो डिपेंड करता है किस रीजन से इसे क्या बोला जा रहा है। अच्छा, Question आपके लिए ये है कि ये दोनों ही स्टेटमेंट आपको इसके रिगार्डिंग में दे रखे हैं। अब आपको चूज करना है इन दोनों स्टेटमेंट में से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है।
तो सबसे पहले फर्स्ट स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट बोला जा रहा है it refer to the large scale cooling ocean surface temperature in the central and eastern equatorial Pacific Ocean. यानी पैसिफिक ओशन में अगर बात करें, जब लानीना इंपैक्ट पड़ता है तो उसके रिगार्डिंग में आपसे पूछा जा रहा है कि ये क्या करता है, लार्ज स्केल लार्ज स्केल पर कूलिंग प्रोसेस करता है ओशन सरफेस को। यानी कि आप जानते हैं कि जैसे मान लीजिए हम अपनी कंट्री से बात करते हैं, ठीक है, ये जो केरला वाला एरिया है, ठीक है, ये लैंड है और ये ओशन एक तरह से, तो इस वाले एरिया को ये कूल करने का काम करता है। ये मैंने अपनी कंट्री से इसको समझाने के लिए यूज किया। बाकी ये आपसे जो Question पूछा जा रहा है ये आपसे पैसिफिक ओशन के बारे में आपको बता रहा है। यानी पैसिफिक ओशन का मतलब ये है, एक बार वर्ल्ड मैप देख लेते हैं, ज्यादा क्लियर होगा आपको कि पैसिफिक ओशन का मतलब ये है कि ये वाला एरिया, ठीक है, ये एरिया, और इधर मैं बात करूं इधर ये वाला एरिया, इस एरिया के बारे में बात की जा रही है कि इसका ईस्ट वाला जो एरिया है, इस एरिया को कूल करने का, टेम्परेचर डाउन करने का काम किया जाता है। और हमारा तो ये इंडियन ओशन होता है, इंडियन ओशन की नहीं बल्कि ये पैसिफिक ओशन के बारे में बात किया जा रहा है, इस लोकेशन के बारे में आपसे डिस्कस किया जा रहा है इस Question के अंदर। तो अब आपके लिए ये तो फर्स्ट स्टेटमेंट की बात होगी। सेकंड स्टेटमेंट की बात करें, इसमें बोला जा रहा है it reduce the rainfall associated with the south west monsoon. यानी साउथ वेस्ट साउथ वेस्ट से जो मानसून आता है उसका रेनफॉल को ये रिड्यूस कर देता है। यानी कि दोबारा अगर मैप देखें, साउथ वेस्ट का मतलब है इस एरिया से, यानी इस डायरेक्शन में, साउथ वेस्ट डायरेक्शन से जब रेनफॉल आता है उसे ये कम कर देता है, यानी कि डिक्रीज कर देता है, रिड्यूस कर देता है, ठीक है, नीचे से इस तरह से। अच्छा, उसके अलावा कुछ और भी बात आपको बताई जा रही है, उसे और देख लेते हैं, इसमें नहीं। हम्म फिर उसके इसके अलावा आपसे बोला जा रहा है but the positive impact on north east monsoon, जो नॉर्थ ईस्ट मानसून यानी कि इस डायरेक्शन पे, यानी कि आप ये बोल सकते हो कि ये टॉप से इधर से जो मानसून का जो इंपैक्ट पड़ता है इस पर ये पॉजिटिव इंपैक्ट डालता है, ये आपसे बोला जा रहा है। यानी कि नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन से जो मानसून कहीं पे आता है वर्ल्ड में, तो यानी कि पैसिफिक ओशन की पर्टिकुलर बात की जा रही है कि इसमें तो ये इंपैक्ट पॉजिटिव डालता है और इधर से जो आता है इसे नेगेटिव डालता है या रिड्यूस कर देता है रेनफॉल को। ये आपसे सेकंड स्टेटमेंट में बोला जा रहा है। अब आपको बताना है कि इन दोनों स्टेटमेंट में से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, ये आपको चूज करना है। तो ऑप्शन ए में आपसे बोला जा रहा है फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन बी में आपसे बोला जा रहा है सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, और ऑप्शन सी में आपसे बोला जा रहा है दोनों ही स्टेटमेंट, फर्स्ट सेकंड दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रहा है कि neither one not two, it means ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। तो आपके अकॉर्डिंग करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, Question को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो लानीना इंपैक्ट की अगर हम बात करें, इसकी कंडीशन की बात करें, तो जैसा आपसे फर्स्ट स्टेटमेंट में बोला गया, फर्स्ट स्टेटमेंट तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि जैसे इसको बोला कि अगर हम पैसिफिक ओशन की बात करें, ठीक है, यानी कि ये एरिया इधर ये आप कह सकते हो कनाडा, अमेरिका, मैक्सिको और इधर कुछ कुछ ये पेरू, चिली वाला जो एरिया है, इस एरिया की बात करें, और इधर ये रशिया, चाइना, फिर उसके बाद जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ये वाला एरिया। तो पर्टिकुलर ये जो एरिया पैसिफिक ओशन है, इस एरिया में इस वाले एरिया को तो क्या करता है, कूल करता है ये, ठीक है, मतलब टेम्परेचर डाउन करने का एक तरह से मतलब कूलिंग प्रोसेस करता है। ये जो बात आपसे बोली जा रही है कि कूलिंग के लिए ये प्रोसेस करता है, ये इंपैक्ट डालता है, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा, उसके बाद अगर हम बात करें जो सेकंड स्टेटमेंट में आपसे बोला गया कि ये इस डायरेक्शन से जब रेनफॉल होता है उसे डिक्रीज करने का काम करता है, ऐसा आपसे सेकंड स्टेटमेंट बोला गया, जबकि ये डिक्रीज करने का काम नहीं करता, बल्कि ये क्या करता है, जब भी रेनफॉल इस, इस डायरेक्शन से आता है उसे इंक्रीज कर देता है, डाउन नहीं करता बल्कि इनहेंस कर देता है, इंक्रीज कर देता है। यानी कि आप ये कह सकते हो इस वाले एरिया से, इस डायरेक्शन से, यानी कि मैं अगर बोलूं तो इसे साउथ वेस्ट डायरेक्शन से रेनफॉल जो होता है उसे इनहेंस कर देता है, उसे इंक्रीज कर देता है। अगर ऊपर से बात करें यानी कि इस डायरेक्शन से, यानी कि नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन की अगर हम बात करें तो इस डायरेक्शन से जो मानसून होता है तो आपसे बोला गया कि पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है, पॉजिटिव इंपैक्ट नहीं पड़ता, बल्कि इसमें क्या होता है, नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। इसके अंदर नेगेटिव इंपैक्ट इसलिए पड़ता है क्योंकि टेम्परेचर इधर हाई हो जाता है, इधर डाउन हो जाता है। तो जब इधर डाउन हो गया, इधर टेम्परेचर डाउन हो गया, तो इट मीन्स टेम्परेचर डाउन होने की वजह से यहाँ पे रेनफॉल ज्यादा होगा, इस वजह से फर्क पड़ता है। और जब यहाँ टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो इट मीन्स आप समझ गए होंगे तो बारिश की जो चांसेस होते हैं वो कम पड़ने लग जाते हैं। तो आप ये कह सकते हो कि सेकंड स्टेटमेंट आपको बिल्कुल रिवर्स उल्टा दे दिया गया था, तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है, फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। तो हमारा आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे ब्रू ट्राइब के बारे में पूछा जा रहा है कि Bru tribes has been in the news recently related to the which of the following geographical area, यानी कि ब्रू ट्राइब किस एरिया से रिलेटेड है आपको ये बताना है, ठीक है। तो आपके पास ये चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से आपको चूज करना है। फर्स्ट ऑप्शन में बोला जा रहा है कि नॉर्थ ईस्ट पार्ट जो हमारी कंट्री का है वहां से रिलेटेड है। सेकंड आपसे बोला जा रहा है नीलगिरी, जो साउथ में इस एरिया में, इस पर्टिकुलर एरिया में जो आता है नीलगिरी वाला जो एरिया, उस एरिया से रिलेटेड है। और सी में आपसे बोला जा रहा है कि अंडमान निकोबार, यानी इस एरिया, अगर आप मैप में देखें तो कुछ एक मिनट पहले चारों डिस्कस कर लेते हैं। ये अंडमान निकोबार यानी इस एरिया से बात की जा रही है। और ऑप्शन डी में आपसे बोला जा रही है छत्तीसगढ़ का जो प्लेन एरिया उस एरिया से रिलेटेड है ब्रू ट्राइब। तो एक बार इंडिया का मैप देख लेते हैं, ज्यादा क्लियर होगा। नॉर्थ ईस्ट यानी कि इस एरिया से बोला जा रहा है कि पर्टिकुलर एरिया से ब्रू ट्राइब रिलेटेड है। अच्छा, इसके अलावा जो अंडमान निकोबार बोला जा रहा है यानी कि ये आइलैंड वाला एरिया इधर से रिलेटेड है। नीलगिरी यानी कि इस एरिया से बोला जा रहा है, इस एरिया से रिलेटेड है। और छत्तीसगढ़ प्लेन, छत्तीसगढ़ प्लेन से यानी इस पर्टिकुलर एरिया के आसपास की बात की जा रही है। तब आपको यह बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से करेक्ट आंसर क्या है, यानी कि ब्रू ट्राइब जो है किस एरिया से रिलेटेड है, ये आपको अटेम्प्ट करना है Question के अंदर। चलिए Question अटेम्प्ट कर लीजिए। तो इस Question का अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो ये जो ट्राइब है ये हमारी कंट्री में जो नॉर्थ ईस्ट एरिया है वहां से रिलेटेड है, ठीक है। यानी कि आप ये समझ गए होंगे कि नॉर्थ ईस्ट का मतलब जो seven sister plus one add कर ले सिक्किम को भी, तो उस एरिया से ये रिलेटेड है। बेसिकली जो इसे इंडिजिनस यानी कि कहाँ से ये बिलोंग करती है प्रॉपर, तो ये माना जाता है ये जो है ये मिजोरम से बिलोंग करती है।
और ऐसा हुआ था कि ये ये जो इंडिजिनस यानी कि जो बेसिकली जो इसका ओरिजिन है इस ट्राइब का, वो बोला जाता है और जो है वो मिजोरम से है। और 1997 में जो मिजोरम के जो अदर लोग हैं यानी अदर ट्राइब है, इसे कंसीडर नहीं करती कि ये वहां की इंडिजिनस ट्राइब है उस स्टेट की पर्टिकुलर, इसलिए वहां से इसे भगा दिया गया 1997 में इस कम्युनिटी के लोगों को। अराउंड 37,000 ब्रू कम्युनिटी के लोगों को यहाँ से हटा दिया गया, भगा दिया गया आप कह सकते हो मिजोरम से। मिजोरम के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट है ममीत, कोलासिब और लुंगलई, ये जो डिस्ट्रिक्ट है मिजोरम में, इन डिस्ट्रिक्ट से इनको भगा दिया गया अराउंड 37,000 ब्रू कम्युनिटी के लोगों को। अच्छा, फिर उसके बाद ये रिलीफ कैंप वगैरह त्रिपुरा में आके सेटल हो गए और वहीं रहने लगे। अच्छा, उसके बाद अब त्रिपुरा वाले जो डिमांड कर रहे थे कि इनको वापस भेजो इनके स्टेट में, ये कंफ्लिक्ट का विषय बन गया, एक मुद्दा बन गया, जिसकी वजह से ये Question आपके लिए इंपॉर्टेंट हो रहा है, ठीक है। और फिर उसके बाद ये डिसीजन लिया गया कि जनवरी 2020 में, यानी कि इस साल ये डिसाइड किया गया कि जितने भी जितने भी ट्राइब हैं जो लोग माइग्रेट कर चुके हैं वापस अपने स्टेट मिजोरम, तो ठीक है, जो नहीं कर पाए यानी कि अराउंड 32,000 जो जो ऑलरेडी यहाँ से सेटल है 1997 से अभी तक सेटल त्रिपुरा और बाकी स्टेट में, यानी कि आसाम में मूव करके कुछ कुछ और बाकी जो अदर स्टेट में जो मूव करके, उनको बोला गया कि भाई ये त्रिपुरा में जो बचे हुए हैं थर्टी थर्टी टू थाउजेंड अराउंड जो वो परमानेंटली यहीं सेटल होंगे, ये डिसीजन आया है। तो इस वजह से Question आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ब्रू को एक और नाम से रियांग नाम से भी बोला जाता है इस कम्युनिटी को। तो करेक्ट आंसर जो हमारा हो गया वो ऑप्शन ए हो गया, ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया से रिलेटेड है। और बेसिकली ये जो पाए जाते हैं ये नॉर्थ ईस्ट के लगभग लगभग सारे स्टेट में है, त्रिपुरा, मिजोरम और असम वगैरह से। और सबसे ज्यादा जो है ये जो इंडिजिनस यानी कि वहीं से मिजोरम से बिलोंग करते हैं, पर आजकल ये सेटल कहाँ में, त्रिपुरा में सेटल्ड है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा जो हो गया ऑप्शन ए हो गया। तो आज आपके लिए Question ये है, आपको ये बताना है कि आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं उस स्टेट में कौन कौन सी ट्राइब है, उन ट्राइब का आपको नाम बताना है, ठीक है। यानी कि आप जिस भी स्टेट से, हमारी कंट्री के जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, जैसे नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हैं तो नॉर्थ ईस्ट जिस स्टेट से उधर की ट्राइब बतानी है, या जिस भी स्टेट से, ठीक है। तो ये आपके लिए Question है आज के लिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही है। कमेंट करके स्कोर बताना आपको कितना सही Question आप अटेम्प्ट कर रहे हैं, और जो Question पूछा है उसका भी आंसर आपको बताना है, ठीक है। वीडियो लाइक करिए, अपने दोस्तों में से शेयर करिए, ठीक है। पहली बार अगर वीडियो को इस चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन और प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके।